ऐसे और वीडियोज देखने के लिए सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दवाएं नमस्कर दोस्तों मैं हर्स आपको बहुत बहुत स्वागत करता हूं हर्स वीडियो ल्यूटिप लांगे एक और फ्रेश टेक्निज एपिसोड में यह हमारा टेक्निवस का 152 एपिसोड चली दोस्तों आगे बढ़ते हैं और देखते हैं हर्स वीडियो दियूटिप लांगे एक और फ्रेश टेक्निज एपिसोड को दोस्तों आज की पहली खवर की बात कर तो यह निकल के आ रही है चैनीज स्मार्टफन निर्मात्ता कंपनी साउमी की तरफ से दोस्तों साउमी के आने वाले एक और नए डिवाइस साउमी रेड्मी एस्टू से रिलेटेड कुछ लीक्स और रूमर्स देखनी को मिले हैं इ यह आसा की पता चलता है इस रिपोर्ट के अनुसार यह जो डिवाइसे साउमी रेड्मी एस्टू इस डिवाइस आपको देखने को मिल सकता है क्वालकॉम का स्नेट रेगन 660 प्रोसेसर जो आपको साउमी की मैं आई 6X में देखनी को मिला है साथी साथ कैमरा सेक्टर में की इस डिवाइसम्न पर क्रोसे सामने को मिल सकता है तरह प्लस 5 मेगा epoxy का डुल रियर कैमरा 13 MP का फ्रंट कामरा इंट रिनों का जी पी आपको यहाँपे देखने को मिलेगा 4 GB की राम देखनी को मिलेगी 64 GB के इन बिल्ट स्टूरेज के साथ लेकिन दोस्तो इस स्मार्टफून के प्राइस के बारे में और साथी साथ लॉंच देट के बारे में कोई भी जानकारी निकल के नहीं आया है यानि कि इस दिवाइस के प्राइस से रिलेटेड या फिर लॉंच देट से रिलेटेड कोई भी रिपोर्ट सामने निकल के नहीं आया है दोस्तो अगली ख़ब की बात करें थे ये निकल के आर ये साथ कोरेन स्मार्टफून निर्माता कंपनी LG के दरब से दोस्तो LG अपने नए फ्लेक्सिब डिवाइस LG G7 को बहुत जल्दी मार्केट में पेस करनी वाला है रिपोर्ट तो कुछ इस परकार के निकल के आई है जिसके माधियम से ये पता जलता है कि ये डिवाइस मै के अंतरगती स्मार्ट फून मार्केट में देखने को मिल जाएगा दोस्तो इस स्मार्ट फून से रिलेटेड कुछ लिक्स और रूमर्स सामने निकल के आये हैं जैसा कि इस दिवाइस में आपको देखने को मिल सकता है 6 इंच का 19 इस प्रेक्ट रेशियो वाला लेकिन दोस्तों यह नहीं किया रहा है क्योंकि दोस्तों आज से कुछ दिन पहरे एक फोटो सामने निकल के आया था जहां पर दिखाया गया था जो फिंगर्प्रिंट संसर है वो बैक साइड में है लेकिन कल एक फोटो निकल के आया था जहां पर बताया जा रहा था लेकिन फिलाल के लिए बहारी देखनी को मिलेगा लेकिन दोस्तों इस सब्सक्राइब कोई भी लीक्स अरुमर्स अभी भी देखनी को नहीं मिला है दोस्तों अगली खवर की बात करती है निकल के आ रहे है साउध कुरिन स्मार्टफोन निर्माथा कंपनी LG की तरफ से दोस्तों LG अपने एक और नए बजट औरियेंटेद डिवाइस को लांच करने वाला है जिसका लाम होगा LG Q7 जानकारी लिए बता दो 2016 के अंतरकत या फिर 2017 के अंतरकत माप कीज़े गतवरे 17 में ही LG ने अपने एक डिवाइस LG Q6 को लांच किया था जो बजट प्राइस में आपको 18-9 इस्पेक्ट रिश्यो डेलने वाला पहला ऐसा स्मार्टफोन था उसके बाद तो आपको तरह तरह के स्मार्टफोन देखने को मिले हैं जहां पको 18-9 इस्पेक्ट रिश्यो डिस्प्ले दोस्तों उसी का जो सक्सेसर है LG Q7 आसी रिपोर्ट निकल के आई है कि माई 2018 में लांच होगा साती साथ दोस्तों इसे स्पार्टफोन से रिलेक्टविट को जानकारिया सामने निकल के आई है जैसा कि बताया जारा है कि इस डिवाइस में आपको देखने को मिल सकता है एक 19 दिवाइस निकल के आई है कि माई 2018 में यह डिवाइस लांच हो सकता है दोस्तों अगली ख़वर की बात करें तो यह निकल के आ रही है 5G तकनिक के तरफ से दोस्तों इससे का आपको मालूम है ही कि टेक्नोलोजी बहुत तेजी से आगे की और बर रही है तो ऐसा हम फिलाल के लिए तो हम लोग 4G यूज कर ही रहे हैं लेकिन 5G से रिलेटविट देखने को मिल रहा हैं बताया रहा है कि दोस्तों 5G जो है इंडिया के अंतरगत बहुत जल्दी आने वाला है रिपोर्ट कुछ इस प्रकाती निकल के आई है कि मीड 2020 तक इंडिया के अंतरगत 5G बहुत ही अच्छे से फैल जाएगा जहां आपको तरह तरह के कंपनिया 5G क सिबा एक अच्छे प्राइस में उप्लब्द करवा देगी दोस्तों अगली ख़वर की बात कर जो यह निकल के आरिया साउथ कुरेन स्मार्टफोन निर्मारता कंपनी सैंसंग की तरफ से दोस्तों सैंसंग के आने वाले एक और ने फ्लेक्सिव डिवाइस गैलेक्सी जैसा की आगलो मालॉम होगा है कि सैंसंग फोकस करें एक ऐसा एक जडिवैस देखनी को मिला जिसके माद्यम से पता चलता है कि आने वाला नूट नाइन है वहहाँ बें पया को तेखनी को मिल सकता है मिह नाच दिस्पेällen आब नॉर्माली तोरs दोस्तों नाच वाले डिष किसी का भी और सपोज एक नॉच हो गया तो नॉर्मली तर पर ज्यादतर तो लोग यह कहेंगे कि आइफोन का कॉपी किया गया है आइफोन X में ही आपको सबसे पहले नॉच देखने को मिला था दोस्तों अगली फ़र की बात करें तो यह निकल के आ रही है चानीज स्मार्टफन निर्माता कंपनी साउमी की तरप से दोस्तों जो खबर है साउमी के आने वाले एक और ने अपकमिंग फ्लेक्सिव डिवाइस साउमी MI7 को लेके है दोस्तों बताया जारा है कि आने वाला साउमी MI7 इसी साल मई महीने के अंत में लॉंच हो सकता है जहां दोस्तों कल कुछ इस परकार के लीक्स और उमर्स देखने को मिली थी लीक्स और उमर्स के अधार पर बात करूं तो जो MI7 है मै के महीने यानि मैं 2018 के अंत सिर्फ तक launch हो सकता है मंकू बता दो दोस्तों यह जो डिवाइस है साउमी का flexible device होने वाला है जहां पर आपको क्वालकॉम का snapdragon 845 processor देखने को मिलेंगा और तरह तरह के कमाल कमाल के specific license देखने को मिलेंगे जो आपको एक चाहिए दोस्तों अंतिम खोर की बात करत वह निकल आ रही है स्मार्टफिन ने रमाता कंपनी वनप्लस के तरप से दोस्तों बंप्लस का आने वाला एक और अपकमिंग फ्लाक्सिब डिवाइस वनप्लस 6 लॉंच होने में बहुत करीब है नॉर्मली तोर पर इसे लिए इस से . एंड रिनो का GPU आपको देखने को मिल जाएगा इस पीडिवाइस आपको तीन वेरिंट में देखने को मिलेगा जहांपे आपको 4GB कि देखने को मिलेगी 6GB की RAM और 8GB की RAM लेकिन दोस्तों जो 4GB RAM वाला वेरिंट ये- अज्क श्याट्वी आपको 6GB RAM और 8GB RAM देखने को मिले 128GB और साथ 64GB के इन बिल्ट इस्टोरेज के साथ दोस्तों यह बात कर लो कि इस डिवाइस का प्राइस क्या होगा तो अभी तो कुछ बताया नहीं गया है लेकिन अंदाज़ा लगाया जा सकता है जो डिवाइस होगा 8GB RAM आपको हमारे उर से दिया गया टेक नूज कर यह एपिस्वाइस के बीच में हो सकता है और जो 6GB RAM बंट वेन्टी इट जीविन बिल्ट इस्टोरेज के साथ आएगा उसका प्राइस तक रिवन तक रिवन 35,000 लेके 40,000 रुपै के बीच में हो सकता है उमीद करता हुए हमारे तब तक के लिए नमस्कार जहन बंदे मात्रों